नमस्कार, आप देख रहे हैं बतकही, मैं हूं आपके साथ अमित गर्ग शुक्ला। आपने बॉलीवुड की कई फिल्मों में देखा होगा कि कुछ लोग अपनी मांगों को लेकर किसी एक स्थान पर बैठकर धरना दे रहे होते हैं, प्रदर्शन कर रहे होते हैं, शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रहे होते हैं और अचानक से उन लोगों की भीड़ में कुछ अराजक तत्व आते हैं और वहाँ माहौल को बिगाड़ देते हैं, उस शांतिपूर्वक प्रदर्शन को उग्र प्रदर्शन बना देते हैं। बाद में वहाँ पुलिस पहुँचती है, लाठीचार्ज करती है और इस तरीके से प्रदर्शन खत्म हो जाता है। फिल्म में आप आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं कि उसके पीछे भी एक कॉन्स्पिरेसी होती है। सिस्टम में बैठे हुए लोग अपने लोगों को भेजते हैं कि वहाँ पर जाओ, उस प्रदर्शन को उग्र प्रदर्शन बना दो, वहाँ पर हंगामा कर दो, ताकि जो लोग अपनी जायज़ मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं उनके प्रदर्शन को हम ख़त्म करवा दें। बॉलीवुड की तमाम फिल्मों में आपने इस तरह के सीन देखे होंगे, लेकिन इन तमाम सीन्स का मैं जिक्र आपके सामने क्यों कर रहा हूँ, समझाता हूँ। कल कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज के बाहर भी कुछ ऐसी ही तस्वीर देखने को मिली। वहाँ पर कुछ डॉक्टर्स बैठकर प्रदर्शन कर रहे थे। पीड़िता को न्याय दिलाने के लिए उनकी तरफ से शांतिपूर्वक प्रदर्शन किया जा रहा था, कैंडल मार्च भी निकाला जा रहा था और इन्हीं सब के बीच वहाँ पर एक उग्र भीड़ पहुँचती है और वो शांतिपूर्वक प्रदर्शन को उग्र बना देती है, तोड़फोड़ करती है, हॉस्पिटल के भीतर घुस जाती है, इमरजेंसी वार्ड के भीतर जाकर वहाँ पर तोड़फोड़ की जाती है, वहाँ तमाम कंप्यूटर्स को तोड़ दिया जाता है, तमाम उपकरणों को नुकसान पहुँचाया जाता है और रात करीब एक बजे के आसपास ये हंगामा, ये ड्रामा वहाँ पर शुरू होता है। कई घंटे तक सब कुछ चलता रहता है। जो पुलिस वहाँ पर मौजूद थी सुरक्षा के लिए, वो खुद अपनी सुरक्षा की गुहार लगाती हुई नजर आई। वहाँ पर जो मेडिकल स्टाफ जो काम करते हैं उनकी ज़ुबानी ये बात सामने आई कि पुलिसकर्मी खुद ये वहाँ पर मांग कर रहे थे कि उनको किसी तरीके से बचा लिया जाए कि क्योंकि उग्र भीड़ वहाँ पर उनकी भी जान ले लेने पर आमादा थी, ऐसा उन पुलिस वालों का कहना है। अब सवाल ये खड़ा हो रहा है कि बॉलीवुड की फिल्मों का ये सीन कल आरजीकर मेडिकल कॉलेज में क्यों दोहराया गया? क्या वहाँ पर सबूतों को मिटाने की कोई कोशिश की गई, कोई साजिश की गई? कोई है जो प्रदर्शन को उग्र करके चाहता है कि आ, आ, पूरे मुद्दे को डिरेल कर दिया जाए या वहाँ पर सबूतों को मिटा दिया जाए? जो आ, इस घटना के पीछे जो और लोग शामिल हैं, जो आशंका जताई जा रही है कि सिर्फ संजय रॉय शामिल नहीं है बल्कि और लोग शामिल हैं, उन तक CBI की जांच पहुंचने ना पाए, इस वजह से कुछ लोग चाहते हैं कि वहां पर सबूतों को मिटा दिया जाए, उन तमाम कड़ियों को तोड़ दिया जाए जिन कड़ियों के जरिए बाकी आरोपियों तक पहुंचा जा सकता है। ऐसी तमाम थ्योरीज सामने आ रही हैं। लेकिन इन सब के बीच kolkata police का क्या कहना है वो भी आपको बता देते हैं। kolkata police कमिश्नर विनीत कुमार ने कहा है कि यहाँ जो कुछ हुआ वो गलत मीडिया कैंपेन की वजह से हुआ। उन्होंने कहा कि दुर्भाग्यपूर्ण मीडिया कैंपेन है, kolkata police ने क्या नहीं किया इस मामले में, kolkata police ने सब कुछ किया। हमने परिवार को सांत्वना देने की कोशिश की लेकिन अफवाहें फैलने लगी, मैं बहुत गुस्सा हूं। आगे पुलिस कमिश्नर ने कहा कि हमने कुछ भी गलत नहीं किया, लेकिन इस दुर्भाग्यपूर्ण मीडिया कैंपेन की वजह से kolkata police ने लोगों का भरोसा खो दिया। हमने कभी नहीं कहा कि मामले में केवल एक अभियुक्त है, हमने कहा कि साइंटिफिक सबूतों का इंतजार किया जा रहा है और इसे मिलने में समय लगता है।
आगे उनसे सवाल किया गया कि क्या उग्र भीड़ घटनास्थल तक भी पहुंच गई थी, उस हॉल तक पहुंच गई थी जहां पर पीड़िता के साथ बर्बरता बरती गई थी, जहां पर रेप के बाद उसका मर्डर किया गया था। तब उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। वो भीड़ इमरजेंसी वार्ड तक गई थी, लेकिन उस स्थान तक, उस स्पॉट तक नहीं जा पहुंची थी जहां पर पीड़िता के साथ जघन्य वारदात को अंजाम दिया गया था। उन्होंने कहा कि कुछ लोग ऐसी अफवाहें फैला रहे हैं, हम उनके खिलाफ भी कार्रवाई करेंगे। तो एक बात तो क्लियर हो गई कि जो उग्र भीड़ थी वो उस स्थान तक नहीं पहुंच पाई जहां पर पीड़िता के साथ जघन्य वारदात को अंजाम दिया गया था। लेकिन अब सवाल ये खड़ा हो रहा है कि वो उग्र भीड़ थी कौन, उस उग्र भीड़ में शामिल लोग कौन थे और वो करना क्या चाहते थे। इस पर जो सियासत हो रही है उससे भी आपका परिचय करवा देते हैं। बीजेपी की तरफ से कहा जा रहा है कि जो लोग वहां पहुंचकर हंगामा कर रहे थे, जो लोगों ने वहां पहुंचकर तोड़फोड़ की, वो दरअसल tmc के गुंडे थे। बीजेपी ने कहा कि tmc के गुंडे थे जो सबूतों को मिटाना चाहते थे वहां पर। वो नहीं चाहते हैं कि पीड़िता को न्याय मिले, वो नहीं जाते चाहते हैं कि CBI जांच में दूध का दूध और पानी का पानी हो। दूसरी तरफ tmc का कहना है कि वो सारे के सारे बीजेपी के गुंडे थे, वो एबीवीपी के गुंडे थे। tmc की तरफ से कहा गया है कि पूरे प्रदर्शन को, पूरे कैंपेन को एबीवीपी की तरफ से हाईजैक कर लिया गया। एबीवीपी के कुछ लोग वहां पर पहुंचे, उन्होंने जाकर वहां तोड़फोड़ की और उन्होंने सबूतों के साथ छेड़छाड़ करने की कोशिश की है। हमने यहाँ पर कुछ भी गलत नहीं किया, ऐसा tmc की तरफ से कहा जा रहा है। साथ ही साथ tmc ने यह भी कहा है कि हम पूरे मामले की जांच करवाएंगे, एक एक प्रदर्शनकारी की पहचान करेंगे, जिन लोगों ने भी इमरजेंसी वार्ड के भीतर जाकर तोड़फोड़ की है उनकी पहचान की जाएगी, उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। तो कुल मिलाकर वहां भीड़ ने उग्र प्रदर्शन किया, तोड़फोड़ की, लेकिन ये साफ नहीं हो पाया कि वो भीड़ थी कौन, वो भीड़ चाहती क्या थी। लेकिन सोशल मीडिया पर या बाकी जो तमाम एक्सपर्ट्स हैं वो बॉलीवुड की फिल्मों की तरह जो कुछ कल वहाँ पर घटा है उसके बाद यही आशंका प्रतीत कर रहे हैं कि क्या इन लोगों की कोशिश और इन सभी की मंशा थी कि वहाँ पर सच को मिटाया जा सके, वहाँ पर साक्ष्यों को मिटाया जा सके, ताकि CBI जांच आगे ना बढ़ पाए, ताकि CBI जांच में सच सामने ना आ पाए।